Hello everyone, welcome back to my channel All Rounder. आज मैं आपके सामने बहुत ही प्यारी story लेकर आई हूँ। आशा है कि आपको ज़रूर पसंद आएगी। जो मेरा वीडियो पहली बार देख रहे हैं, मैं बता दूँ कि मैं स्टोरीज़ लेकर आती हूँ, english reading practice कराती हूँ, साथ ही वर्ड मीनिंग बताती हूँ जिससे कि आपकी vocabulary इंप्रूव हो। साथ ही मैं ट्रांसलेट करके बताती हूँ hindi में story को, ताकि आपको story अच्छे से समझ में आए। तो चलिए अब हम हमारी story को स्टार्ट करते हैं। इस story का नाम है a Rock on a Road. अ यानी एक, रॉक यानी कि चट्टान या फिर शिला या फिर पत्थर, ऑन यानी पर, अ यानी एक, रोड यानी कि रास्ता या फिर सड़क। A Rock on a Road यानी कि एक पत्थर सड़क के ऊपर या फिर सड़क पर एक चट्टान या फिर पत्थर। Once upon a time a king had placed a boulder on a roadway. Once upon a time एक समय की बात है या फिर एक बार की बात है। अ यानी एक, किंग यानी कि राजा, हैड यानी कि था, प्लेस्ड यानी कि रखा, अ यानी एक, बोल्डर यानी कि शिला या फिर पत्थर, ऑन यानी पर, अ यानी एक, रोडवे यानी कि रास्ता या फिर सड़क। Once upon a time, a king had placed a boulder on a roadway. एक बार की बात है, एक राजा ने सड़क पर एक शिला या फिर पत्थर रखी रखा था। Then he hid himself and watched to see if anyone would remove the huge rock. Then फिर ही वह हाइड छुपा, हिमसेल्फ खुद, एंड और वॉच्ड देख रहा, एनीवन यानी कि कोई, वुड यानी कि गा गी गे का सेंस आएगा, रिमूव यानी कि हटाना, ह्यूज यानी कि विशाल या फिर बहुत बड़ा, रॉक यानी कि पत्थर या फिर चट्टान या फिर शिला। Then he hid himself and watched to see if anyone would remove the huge rock. फिर वह छुप गया और देखने लगा कि कोई उस विशाल चट्टान को हटाएगा या नहीं। Some of the king's wealthiest merchants and courtiers came by and simply walked around it. Some यानी कि कुछ, ऑफ यानी कि किंग्स यानी कि राजा के, वेल्थिएस्ट यानी कि बहुत धनी या फिर बहुत ज़्यादा अमीर, मर्चेंट्स यानी कि व्यापारी, एंड यानी और, कॉर्टियर्स यानी कि दरबारी, केम यानी कि आए, सिंपली यानी कि आसानी से, एंड यानी और, वॉक्ड यानी कि चलना, अराउंड यानी कि चारों ओर, इट यानी कि वह।
Some of the king's wealthiest merchants and courtiers came by and simply walked around it. राजा के कुछ सबसे धनी व्यापारी और दरबारी आए और सब इसके चारों ओर चले गए। हम्म वो चारों ओर वहाँ से गुजर रहे थे या फिर जा रहे थे। Many loudly blamed the king for not keeping the roads clear. Many बहुत लाउडली यानी कि शोर से, ब्लेम्ड यानी कि दोष, हाँ दोष दे रहे थे। मेनी लाउडली ब्लेम्ड यानी कि बहुत जोर शोर से दोष दे रहे थे। हाँ the king, king यानी कि राजा, फॉर यानी को, नॉट यानी कि नहीं, कीपिंग यानी कि रख रहा, रोड्स यानी कि रास्ते या फिर सड़क, क्लियर यानी कि साफ। Many loudly blamed the king for not keeping the roads clear. कई लोगों ने सड़कों को साफ न रखने के लिए राजा को जोर शोर से दोषी ठहराया। But none did anything about getting the big stone out of the way. But लेकिन नन नहीं, डिड ये पास्ट टेंस का सेंटेंस है इसलिए डिड आया है। एनीथिंग यानी कि कोई भी, अबाउट यानी कि के लिए, गेटिंग यानी कि करना, बिग यानी कि बड़ा, स्टोन यानी कि पत्थर या फिर चट्टान, आउट यानी कि बाहर, ऑफ the way यानी कि रोड के, ऑफ यानी के, वे यानी कि रास्ता या फिर road, road, way out of the way यानी कि रास्ते के बाहर या फिर सड़क के बाहर। But none did anything about getting the big stone out of the way. लेकिन किसी ने भी बड़े पत्थर को रास्ते से हटाने के लिए कुछ नहीं किया। Then a peasant came along carrying a load of vegetables. Then फिर अ एक पेजेंट यानी कि किसान, केम आया, अलोंग अकेला, कैरिंग यानी कि लाया, हम्म, उठाकर लाया, अ यानी एक, लोड यानी बोझ, ऑफ यानी का, वेजिटेबल्स यानी कि सब्जियां। Then a peasant came along carrying a load of vegetable. तभी एक किसान सब्जियों का बोझ लेकर आया। Approaching the boulder, the peasant laid down his burden and tried to move the stone off the side of the road.
अप्रोचिंग यानी कि पास पहुंचकर, बोल्डर यानी कि चट्टान या फिर पत्थर या फिर शिला, पेजेंट यानी कि किसान, लीड डाउन यानी कि नीचे रखा, हीज यानी कि उसका, बर्डन यानी बोझ, एंड यानी और, ट्राइड यानी कि प्रयास, मूव यानी कि हटाने, स्टोन यानी कि पत्थर, साइड यानी किनारे, ऑफ यानी का, रोड यानी कि रास्ता। Approaching the boulder the peasant laid down his burden and tried to move the stone to the side of the road. चट्टान के पास पहुंचकर किसान ने अपना बोझ नीचे रखा और पत्थर को सड़क के किनारे से हटाने का प्रयास किया। After much pushing and straining he finally succeed. After यानी काफ़ी, मच पुशिंग यानी कि बहुत धक्का देने के बाद, एंड यानी और, स्ट्रेनिंग यानी कि दबाव, ही यानी वह, फाइनली यानी आखिरकार, सक्सीडेड यानी कि सफल। After much pushing and straining he finally succeeded. काफ़ी धक्का देने के बाद से, काफ़ी तनाव और दबाव के बाद आखिरकार वह सफल हो गया। As the peasant picked up his load of vegetables, he noticed a purse laying in the road where the boulder had been. As जैसे ही, पेजेंट यानी कि किसान, पिक्ड अप यानी कि उठाया, हिज यानी कि उसका, लोड यानी कि बोझ, ऑफ यानी का, वेजिटेबल्स यानी कि सब्जियां, ही यानी वह, नोटिस्ड यानी कि देखा, अ यानी एक, पर्स यानी कि बैग, पर्स, लेइंग यानी कि पड़ा हुआ, इन यानी में, रोड यानी कि रास्ता या फिर सड़क, वेर यानी जहाँ, बोल्डर यानी कि चट्टान, हैड बीन यानी कि वहाँ पर थी वो। As the peasant picked up his load of vegetables, he noticed a purse laying in the road where the boulder had been. जैसे ही किसान ने अपनी सब्जियां का बोझ उठाया, उसने देखा कि सड़क पर जहां चट्टान थी वह एक पर्स पड़ा हुआ था। The purse contained many gold coins and a note from the king indicating that the gold was for the person who removed the boulder from the roadway. The purse कंटेन्ड, कंटेन्ड यानी कि निहित, यानी के साथ। मेनी गोल्ड यानी कि बहुत सारे, बहुत सारा सोना, कॉइन्स यानी कि सिक्के, मेनी गोल्ड कॉइन्स यानी कि बहुत सारे सोने के सिक्के, एंड यानी और, अ यानी एक नोट यानी कि संदेश, हाँ पेपर पे जो कुछ भी लिख कर रखते हैं, हाँ मतलब ये राजा ने लिख कर रखा था ना संदेश आ, के वहाँ पर पत्थर के पास, फ्रॉम यानी के पास, हाँ के लिए, किंग यानी कि राजा, इंडिकेटिंग यानी कि दर्शाता है, दैट यानी वह, गोल्ड यानी कि सोना, वॉज यानी कि था, फॉर यानी के लिए, पर्सन यानी व्यक्ति, हु यानी जो, रिमूव्ड यानी कि हटाएगा, बोल्डर यानी कि पत्थर, फ्रॉम यानी कि से, रोडवे यानी कि सड़क या फिर रास्ता। The purse contained many gold coins and a note from the king indicating that the gold was for the person who removed the boulder from the roadway. Purse purse में कई सोने के सिक्के और राजा का एक नोट था जो दर्शाता है कि सोना उस व्यक्ति के लिए है जिसने सड़क से पत्थर हटाया है। The peasant learned what many others never understood. The peasant यानी कि किसान, लर्नड यानी कि सीखा, व्हाट यानी जो, मेनी यानी कि बहुत, अदर्स यानी कि दूसरे, नेवर यानी कि नहीं, अंडरस्टूड यानी कि समझ पाए या फिर समझ सके। The peasant learn what many others never understood. किसान ने वह सीखा जो कई अन्य लोग कभी नहीं समझ पाए। यहीं पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है और ये स्टोरी का मॉरल है। Moral of the story, work done selflessly always yield rich dividends. Work यानी कि काम, डन यानी कि करना, सेल्फलेसली यानी कि निस्वार्थ, ऑलवेज यानी कि हमेशा, यील्ड रिच डिविडेंड्स यानी कि भरपूर लाभ देता है। Work done selflessly always yield rich dividends. निस्वार्थ भाव से किया गया कार्य हमेशा भरपूर लाभ देता है। हम्म? तो यहीं पे हमारी स्टोरी ख़त्म होती है। अगर से आपको मेरी स्टोरी पसंद आई तो प्लीज़ इसे लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you, thank for watching.